मैं बस अपना एक्स्पीरियंस श्याय करूंगी, कि नीट के लिए ऐसा लगता है जो प्रेपरेशन करते हैं, बहुत टाइम पे ऐसा लगता है कि नहीं हो पाएगा या नहीं होगा, तो बस है कि उमीद रखो हो जाएगा, मतलब अपना गोल सेट रखो कि बस हमें करना हैं, उ हमारे बाइलोजी फेकल्टी राजीर सर ने बहुत हैप की, मुझे बाइलोजी में, और रहल सर अब सेख सर ने भी फिजिक सेमिस्ट्री में गाइडन्स दी, बाकी न्सी आर्टी से हम लोगों ने पढ़ाई की, ऑनलाइन कोचिंग, तो बस यह है कि अपना गोल आप लोगों कुछ सकते हैं, कुछ पूछन जो आपके मन में उठ रहा हैं, कुछ पढ़ाई सम्बंदेद, वे बहुत जो इंटरीजन बच्चें वो बोलेंगे हमने आठ घंटे पड़े घंटे पड़ां कुछ भोलेंगी हमने तीन घंटा वह अपने ऊपर डिपेंट हो Greenston debt कितने में पर्टा कर सकते हो 보여 पर दिपेंड करता है मतलब मेरा तो हैसा मैं नहीं बोलूँगा मैंने आत गंटे पढ़े और कभी कभी होता था मैं दिन भर बैठी रहती थी बट वो बुक लेके रहना कोई फायता नहीं होता है तो जब तक मन हो रहा है अच्छा से पढ़ो फिर एक घंटा हो दो घंटा हो जितना भी हो बस मन से पढ़ो फिर ऐसा भी नहीं होता टाइम से डूर कुछ सेट कर लेते कि अब यह तो बायो ही पढ़ना है यह ताइमिंग फिजिक्स पढ़ने यह केमिस्ट्री पढ़ने कुछ नहीं होता मतलब जब तुम्हें जो सब्जेक्स में मन में आय तुमको तो उसका एक ऐसे सेट कर दोगे ना तो अपने अपने रिस्रिक्शन लग रहे कि टाइम हो गया तब हमको उस पर जाना है उससे अच्छा है कि जब जो मन पर आये बस कर लो और जब मन नहीं हो तो थोड़ा अपने आपको रिलाक्स कर लो फिर यासा नहीं कि बस अमुझे सबसे पहले तुम्हें कि आप सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि जैसे आपको सब्जेक्ट आज क्या फ्रीडम है की नहीं तो आप सबको क्या लगता है कि मुझे किस वाक्ट से फ्रीडम चाहिए आप बदाएए पढ़ाई सबसे पहले अपने फ्रीडम चाहिए किससे फिजिस केमेस्ट्री बायो से है की नहीं कि अपने को इतनी महत करनी है कि अपने अगले साल फीजिस केमिस्ट्री बायो में तीनों से फ्रीडम अपन पा जाएं 15 अगस्तिय पहले पहले तक समझे क्या तो वही है अपने को अपने को अपने टीचर्स पर पूरा विश्वास रखना है क्या को पढ़ा रहे हैं क्या नही चीए कि जनी बायो मेरा नाम अभिशेत सोनी है और इस साल में ने निट दिया था और एलन की आंसर की से मेरे केमेस्ट्री में 150 हैं फिजिक्स में 125 हैं और बायो में 25 हैं तो कहीं न कहीं देखो यार सबसे पहली चीज होती है यार सीखना अपन कहां से सीखते हैं चीजे है यह नहीं होता है कि अपन सुचते हैं कि जहां अपन पढ़ने जा रहे हैं हाँ पढ़ाई तो हो रही है पढ़ाई के लावा भी बहुत सारी चीजे होती है जिंदेगी में जो सीखने की होती है दो वर्ड को मैं यहां पर फोकस करना चाहूंगा एक होता है हो रही है कि हम सुधार कर रहे हैं कि अपने डे टो डे लाइफ में चेंजेस ला रहे हैं या फिर यही सब चीजे जो अपन सोचते हैं से अनलाइज करते तो हमको चीजे पता चलती है सबते पहले होता है खुद से बाते करना आप खुद से कितना बाते करते हो खुद को कित तो मेरे इतने नंबर आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं क्या गलतियां हो रही है बस ये सब चीजे जब आप खुद से पूछते हो तो आपको पता चलता कि acceptance क्या होता और expectations क्या होती है expectations कभी मत रखना acceptance रखना कि हम कहां पर हैं और हमें कितना चोहिए है ना गोल तो सेट करो गोल से क्या होता motivation मिलता है लेकिन reality को भी focus करते हुए कि अपन किदर है ठीक है बहुत सारी चीजें मैंने face की थी मेरी थोड़ा journey लंबी हुए थी बस सीखने में time लग गया कही ना कहीं हमारे जो senior से हमेशा हमें motivate करते रहे राजीव सर हो गया प्रांजली मैं हो गई और इनी सब की बदोलत मैं कहीं न कहीं यहां पर आया हूं तो देखते हैं सब तो बाकी उपर वाले के भरो से सब अच्छा होगा और तुम लोग का भी बस खुद से promise करो कि मैं खुद को analyze करूंगी करूंगा और जो चीजे हमारे अंदर कमिया है उसको दूर करने की कोशिश करूंगा और हमेशा टीचर्स के contact में रहना ज़रूरी है कुछ भी problems हो मैं यह नहीं बोरा हूं कि आपको doubt है किसी चीज का तो बोले करा रहा है कोई भी कोई भी परिशानी हो किसी भी तरह की कि यह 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 है इसकी वज़े से मैं पढ़नी पा रही या फिर यह है य जानता है ठीक है तो जब आप Self Analysis करोगे आपको चीज़े पता चलेंगी और किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकता है चलो ठीक है थैंक्यू सो मुच एपी इंडिपेंडेंट्स दे कुलिए और हमारे भाज़ता कुछ लग था क्यूंकि लॉक्डाउन लग गया था सब के लिए एक नया एक्सपीरियंस था सेकेंड में सब को पता था कि करना क्या है परसनली मुझे आसा लगता है कि Self Analysis जरूरी होता है तो उसके लिए सब ही लोग अपना थोड़ा थोड़ा करके एक टूडू जरूर बनाता है वो जरूरी नहीं है कि वो रोज बनाए या उ उससे उनको एक डिरेक्शन मिली रहती है तो बाकी सब सबने सब कुछ कहां एक डूडू का अगर हो सके तो try करना पूरी follower हो नहीं हो fact नहीं पढ़़ना आपको एक डिरेक्शन मिली रहती है आपको एक उमीद रहेगे एक goal रहेगा कि हां याँ आगे बढ़ना है और कहां That's it. Thank you. Happy New Year! आप्या एक्स्पिरियंस पहले तो 11-12 में तो मैं क्या करती थी? मतलब मैं वैसे जादा पड़ती लिखती नहीं थी तो मॉक टेस्स मतलब मैं देती थी पर रेगुलर तो मॉक टेस्स में मैं ऐसा करती थी मॉक टेस्स देती कि फिर उसके दसका अनालिजिस करती थी बाकी जित्ती गलती रहती उसे सीख लेती थी मतलब पर मैं जादा पड़ती थी सबसी तो पड़ आप लोग पढ़ना है एक बिल पावर नाम की चीज़ होती है कि हमें अपनी बिल पावर को इतनी ज्यादा मेंटेन करके रखनी होती है इस पुरी नीट के प्रिपरेशन जायने में कि हमें जो भी हमें टाइट से परेशने करना हैGS अपना अपना गोल आजीव दरलोगे लीकिन अपना अधमा एक जडि़ूराई करना और Friendly और मैंतो यह यह अधार पढ़ाई करते जाले हुआ अमन्दा हमें साटेनी रहे मिमें राक्स भी रहना है कोड़े स्कुलिक भी पढ़ाए सिंहे घाररें दो साथ सात में ज्यादे ज्यादा कोचीं सो आज़ादा करूगी उत्ते स्यादा मैधा आदा हुद्फों करोंगे उसके सॉ और मिदो और से स़कुरणगी मतलब जब हो ऑफ से कारओंगी अचारे प्रभास कोचियन नहीं हाक है तो ठीक है